राजधारी पटना में गैंग रेप की वारदात से चात्रों का गुस्सा उफान पर है पटना इंवस्टी के चात्रों ने इस वारदात के विरोध में प्रतिरोध मार्च निकाला गांधी मैदान से सटे करगिल चौक पर बड़ी तादाद में छात्र जुटे और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की चात्र रेप पीडित को इंसाफ की मांग और विरोध पदर्शन करने वाले चात्रों पर लाठी चार्ज के खिलाफ अपनी आवाज भुलंद करते नजर आए चात्र संग के प्रिजनी दिमंडल ने मुख्यमंत्री से भी मुलाकात की और लापरवाही बरतने वाले पटना इन्वस्टी के अधिकारियों के खिलाफ कारवाई की मांग की कि गिरफतारी के बाद विश्विद्याले के अधिकारियों पे भी करवाई हो तब हम लोग या अंदोलन को रोकेंगे गोरतला भाय की राजदानी पटना में एक कॉलेज की चात्रा के साथ गैंग रेप का मामला सामने आने के बाद से सूबे का सियासी पारा परवान चढ़ने लगा है बताया जा रहा है कि लड़की के बॉइफरेंड ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर पाटली पुत्र सानाक छेतर में गैंग रेप की बारदात को अंजाम दिया मामले में चार लोगों के खिलाब नामजद F.I.R. दर्च की गई है जिसमें से दो लोग गिरफतार भी कर लिये गए हैं चापे मारी जारी है और सरकार का दावा है कि जल्द ही बाकी दोनों आरोपी भी सलाखों के पीछे होंगे बहुत जल्द इस घटना से जुड़े तमाम जो अपराधी हैं वो सलाखों के पीछे होंगे और इसकी जल्द सुनवाई हो इसको आधिकारिक तोर पर हम लोगों ने पार्टी मुख्याले को अनुरूद भी किया है बताया जा रहा है कि घटना को अंजाम देने के दोरान आरोपियों ने मोबाईल और वीडियो भी बनाया और पीडिच छातरा को धमकी दी कि अगर उसने इस घटना के बारे में किसी से भी जिक्र किया तो वीडियो को वाइरल कर दिया जाएगा विपक्ष अपराधियों के इस बढ़ते होंसले के लिए सरकार और खस्ताहाल कानून ववस्ता को जिम्यदा ठहरा रहा है बताया जा रहा है कि वारदात को अंजाम देने के बाद दरिंदों ने पीडिता को सिग्रेट से दागा बारहाल मेडिकल रिपोर्ट में गैंगरेब की तस्दीक हो चुकी है और फरार आरोपी अमन भूमी और अश्वनी सिंग राशपूत के खिलाफ कोर्ट ने वारन भी जारी कर दिया है गिरफतारी नहीं होने पर कुर्की जबती की भी इजाज़त कोर्ट से पुलिस को मिल चुकी है फिर एक बेटी हवस का शिकार बनी है फिर एक दरिंदे ने सारी हदें पार कर दी है वाक्या यूपी के फतेःपूर जिले के हुसेन गंज थाना इलाके का है बता जा रहा है कि गाउं में ही पडोस के रहने वाले एक लड़के ने यूती को पहले अपनी हवस का शिकार बनाया और फिर उस पर मिट्टी का तेल छिड़क कर उसे आग के हवाले कर दिया गंभीर हालत में घरवाले उसे लेकर जिलास पताल आये जहां मौझूद डॉक्टर्स ने उसे प्रात्मी के लाज के बाद कानपूर के लिए रफर कर दिया कि अपने परसेंट बनाया थे कि वसे नाय से जली है तो अपने इसके लिए जो यह तैसिर दार बगएर ले रहते हैं अपने जो जो जाजस्ती करने के बाद कि अपने जो लड़की का कैना थे जो मेरे सामजे मात ले वागी हंड़े परसेंट बढ़ थे आरोपी 22 साल का मेवालाल बताया जा रहा है रिष्टे में वो यूती का चाचा लगता है और उसके पडोस में ही रहता है वारदात को अंजाम दे कर आरोपी फरार हो गया है वहीं मामले में पुलिस कुछ भी बोलने को तयार नहीं है बीरो रिपोर्ट जी मीडिया नोईडा के सेक्टर 128 इस्थिद जेबी पवेलियन सोसाइटी की इस इमारत की चहार दिवारी के भीतर से जो खबर निकली है उसने हर किसी को दहला कर रख दिया है शनिवार की सुबह जब इस सोसाइटी में रहने वालों की नेंद खुली तो एक मनहूस खबर उनका इंतजार कर रही थी इस बिल्डिंग में रहने वाली शिवरंजनी नाम की एक महिला ने अपनी पांच साल की बेटी के साथ फांसी लगा कर जान दे दी शिवरंजनी मूल रूप से चन्ने की रहने वाली थी उनके पती भरत दिल्ली स्थित एक निजी कंपनी में जनरल मेनेजर थे जो की पहले काठवांडू में तैनाद थे सितंबर 2019 में वो भारत आये थे और नोईडा के सेक्टर 28 की जेबी पविलियन सोसाइटी में रह रहे थे भरत की पत्नी शिवरंजनी हाउस वाइफ थी और बेटी नरसरी में पढ़ रही थी शुक्रवार सुबह साड़े ग्यारा बजे दिल्ली के जैनियू मेट्रो स्टेशन पर भरत ने मेट्रो के आगे कूद कर आत्म हत्या कर ली पती की मौत की अबर पाकर शिवरंजनी अपने देवर के साथ आरे मेल होस्पिटल पहुंची वहां से शाम साधे साथ बजे सेक्टर 121 इस्तित अपने घर लोटने के बाद शिवरंजनी ने अपनी पांच साल की बेटी को पहले पंखे से फांसी पर लटकाया और फिर खुद भी फंदे स जूल गई वहां से लोटने के बाद ये अपनी कमरे में गई और अंदर से दर्वाजा बंद कर लिया अंदर बेटी के साथ इन्होंने पंके से लटक कर सुशाइट कर लिया भरत सुबह रोज की तरह नोईडा इस्तित अपनी घर से कमपनी गए थे करीब साथे ग्यारा बजे जवाहलाल नहरू इन्वेस्टी मेट्रो स्टेशन पर ट्रेन के आगे कूत कर उन्होंने जान दे दी दिल्ली पुलिस ने शब को राम अनोहर लोहिया अस्पताल में रखवाया और घरवालों को खबर की इसी के बाद शिवरंजनी पहले अस्पताल पहुँची और फिर घर आकर बेटी के साथ खुदकुशी का खौफनाक कदम उठा लिया भरत और शिवरंजनी ने दस साल पहले लव मैरिज की थी दोनों की शादी शुदा जिंदगी भी ठीक ठाक चल रही थी फिर अचानक भरत ने आतमत्या क्यों कि इस बारे में कुछ ठीक ठीक पता नहीं चल पाया है हलाकि शुरुवाती जांच के मुताबिक भरत पिछले कुछ दिनों से आर्थिक तंगी से परिशान चल रहे थे इसी से परिशान होकर उन्होंने खुदकुशी की भरत की मौत की खबर शिवरंजनी बरदाश्ट नहीं कर पाई और उसने भी बेटी के साथ जान दे दी अबी कुछ रोज पहले गाजियाबाद के इंद्रापूरम में एक दमपती ने अपने घर के आठवी मंजिल से कूट कर जान दे दी थी आत्मत्या से पहले उन्होंने अपने दो बच्चों की भी गला दबा कर हत्या कर दी थी गाजियाबाद के पौश इलाके में हुई इस घटना ने खूब सुर्खिया बटोरी थी अब नोईडा में एक परिवार के उसी तरह खत्म हो जानी की इस घटना ने लोगों को दहला कर रख दिया है इस तरह से बढ़ती आत्मत्या की घटनाय ये बता रही है कि जिन्दगी में बढ़ते तनाओं को लोग बरदाश्ट नहीं कर पा रहे हैं और अपनी जिन्दगी खत्म कर रहे हैं बीरो रिपोर्ट जी मीडिया